आपको बता दें, भारत की आज़ादी के लिए हुई लड़ाई में स्वतंत्रता आंदोलन के समय जब बापू ने स्वदेशी का नारा दिया तो लोगों ने विदेशी वस्त्रों की होली जलाई। व्यापक रूप से कपड़ों को इकट्ठा करके उन्हें आग के हवाले कर दिया गया। यह कहना गलत नहीं होगा कि उन्होंने ही मेक इन इंडिया की सोच को जन्म दिया। महात्मा गांधी ने देशवासियों को चरखे से बने खादी के कपड़े पहनने के लिए प्रेरित किया, क्योंकि बापू इसे स्वावलंबन का प्रतीक मानते थे। ये कपड़े देश में देश के लोगों द्वारा तैयार किए जाते थे। यह देश के लिए आत्मनिर्भरता की ओर पहला कदम और विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार था, ताकि आज़ादी मिलने से पहले भारतीयों को गुलाम मानसिकता से आज़ादी मिल सके। वही खादी से तैयार होने वाले कपड़े ज्यादातर सफेद रंग के होते थे, क्योंकि यह एक शांति का प्रतीक भी माना जाता था। इस तरह उस वक्त आजादी की लड़ाई में भाग लेने वाले क्रांतिकारियों ने इसे अपनाया और धीरे धीरे यह रंग नेताओं की पहचान बन गई। तब से लेकर आज तक राजनेता सफेद कपड़े में ही नजर आते हैं। यदि आपको यह जानकारी पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें।